Good morning and welcome to my YouTube channel Rana Education. If you haven't subscribed to my channel yet, then please do subscribe it so that you could get notify whenever I upload a new video at my channel. Okay, तो आज हम बात करने वाले हैं एनसीएचएम की नई नोटिफिकेशन के बारे में जो NHTET के रिगार्डिंग है और जो एनसीएचएम ने फर्स्ट ऑफ फरवरी को अपलोड की है। सो गाइज, अगर आपको नहीं पता है कि NHTET या जिसको NHTET बोलते हैं उसकी तैयारी कैसे करनी है, अगर आपको नहीं पता है कि NHTET के मॉक टेस्ट कहाँ से मिलेंगे, NHTET के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर सॉल्व्ड कहाँ मिलेंगे, ओके, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। थोड़ा सा वीडियो लेंदी है बट प्लीज़ इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा। आपके NHTET की सारी क्वेरीज इससे गाइस सॉल्व होने वाली है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं एनसीएचएम की नई notification regarding NHTET. Finally, NCHMCT has declared the exam date of NHTET. अब ये एग्जाम 2021 में होने वाला है, 27th of February 2021। Okay guys, due to pandemic 2020 में NHTET का एक भी एग्जाम नहीं हुआ है। ओके, और बहुत से बच्चे बहुत टाइम से इस डेट का वेट कर रहे थे। बहुत से बच्चों ने मुझे मेल भी किया था, रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर कोई डेट जब भी आएगी प्लीज़ हमें इन्फॉर्म कर दीजिएगा। तो कल ही इसकी डेट अपडेट हुई है गाइज। ओके, लेकिन कुछ चेंजेस हैं यहाँ पे जो आपको देखने पड़ेंगे। चेंजेस क्या हैं? फर्स्ट चेंज तो ये है कि एनसीएचएम ने जो एग्जाम सेंटर्स का नंबर है वो बढ़ा दिए हैं, है ना। पहले ये नंबर लिमिटेड होते थे बट ड्यू टू पेंडेमिक और कोविड नाइन्टीन अब जो एग्जाम सेंटर्स हैं गाइज उनका नंबर बढ़ा दिया गया है। ओके, और उन्होंने साथ में ये भी कहा है कि अगर किसी को अपना एग्जाम सेंटर चेंज करना है then he और she can change their exam centre. Okay, यहाँ पे उन्होंने एक लिंक दिया है, है ना। इस लिंक पे क्लिक करके आपका जो फॉर्म आपने सबमिट किया था गाइज वो खुल जाएगा। ऑलराइट, और वहां पे जाके आप अपना एग्जाम सेंटर चेंज कर सकते हैं, क्योंकि ट्रैवलिंग से जो कोरोना है वो और फैलेगा, इस चीज़ को देखते हुए अब एग्ज़ाम सेंटर्स के नंबर बढ़ गए हैं। पहले जैसे चंडीगढ़ ही होता था, अब शिमला भी सेंटर है। ऐसे आप जैसे ही उस वाले कॉलम पे पहुंचेंगे और उस ड्रॉप डाउन बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आपको वहां पे बहुत सारे सेंटर और दिखने वाले हैं जो पहले नहीं थे। ओके, तो अब आप जो आपको सबसे नियर है आपके घर से वो सेंटर चूज कर सकते हैं, है ना। और ये जो लिंक है गाइज ये फिफ्थ फेब तक ही एक्टिव रहने वाला है, तो मेक श्योर कि आप पाँच फरवरी तक अपना एग्जाम सेंटर चेंज कर पाएं अगर आपको करना है तब, है ना।
नई डेट जैसे मैंने आपको बताया ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी को अभी एग्ज़ाम होना है, होपफुली इस बार हो ही जाएगा। ओके, सो उसके बाद कुछ और पॉइंट्स हैं यहाँ पे जो उन्होंने बताए हुए हैं। फर्स्ट है कि आप जो हैं वो अपना एग्ज़ाम सेंटर चेंज कर सकते हैं टिल फिफ्थ ऑफ फेब, यहाँ पे लिखा हुआ है। सेकंड लिखा है कि जो उसके बाद एनसीएचएम करेगा पंद्रह फेब से लेके छब्बीस फेब तक जो एनसीएचएम है आपके एडमिट कार्ड्स को अपलोड करेगा। ओके, उसके बाद ट्वेंटी सेवन को आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, है ना। ट्वेंटी एट से लेके सेकंड ऑफ मार्च तक वो आंसर की आपको देंगे और उसको आप चैलेंज कर सकते हैं। टिल सेकंड ऑफ मार्च आप किसी भी आंसर को चैलेंज कर सकते हैं विद प्रॉपर प्रूफ्स। ओके, उसके बाद जो उनकी कमेटी होगी वो उन चैलेंजेस को देखेगी। ओके, और उसको कब तक देखेगी, टिल एट्थ ऑफ मार्च तक जितने भी चैलेंजेस आए होंगे उनको वो चेक करेंगे। ओके, उसके बाद गाइज फाइनल आंसर की बनती है और वो आपको अपलोड वो एनसीएचएम के पोर्टल पे अपलोड की जाएगी नाइन्थ ऑफ मार्च को। ऑलराइट, उसके बाद इवैल्यूएशन किया जाएगा रिजल्ट का नौ मार्च से लेके इलेवेंथ ऑफ मार्च तक, है ना। और ट्वेल्थ ऑफ मार्च को NHTET का जो रिजल्ट है वो गाइज डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ऑलराइट, तो ये नोटिफिकेशन बिल्कुल नई है जो पिछले कल ही आई है, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना इस पे एक वीडियो बना दिया जाए। Okay guys, this is time table of online crash course of NHTET 2021। Okay, and this is the time table for batch one, है ना। ये फर्स्ट बैच है, होपफुली इस साल दो बार NHTET का एग्जाम होगा। ओके, तो उस टाइम पे हमारा second batch and third batch भी इसके गाइज आएंगे। ओके, तो आइए अब यहाँ पे डिस्कस करते हैं इसके कुछ मेन पॉइंट्स के बारे में। First is that as I told you, नई डेट जो है एग्जाम की वो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी रखी गई है, जो कि टेंटेटिव डेट है, but hopefully twenty seventh of Feb को ये एग्जाम हो जाएगा। तो हमारा जो CRASH COURSE है जो मेरी ऐप पे शुरू होने वाला है गाइज, वो शुरू होगा कल से, यानी आज सेकंड ऑफ फेब को मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो थर्ड ऑफ फेब से लेके ट्वेंटी सिक्स ऑफ फेब तक CRASH COURSE चलेगा, है ना। इसमें हम तीनों paper, paper one two three step by step सभी टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं। So how it will go like and कैसे हम सभी टॉपिक्स को कवर करेंगे, आइए उनको डिस्कस करते हैं। तो कल यानी तीन फरवरी से लेके गाइज सात फरवरी तक हम पढ़ने वाले हैं पेपर वन, है ना। As you know paper one में टीचिंग एप्टीट्यूड है, रिसर्च एप्टीट्यूड है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है and reasoning and GK lectures. Okay, तो जैसे तीन तारीख को कल हम पढ़ेंगे टीचिंग एप्टीट्यूड, है ना। चार को हम पढ़ेंगे रिसर्च एप्टीट्यूड, पाँच को हम पढ़ेंगे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन एंड छः को हम पढ़ेंगे रीजनिंग एंड जीके। गाइज इन सभी टॉपिक्स के दो, तीन, पाँच, पाँच, छः, छः वीडियोस मेरी ऐप में रिकॉर्डेड अवेलेबल हैं। ओके, आप उनको पढ़ के क्लासरूम में आया करेंगे। कोई डाउट आपको होगा तो उसको हम लाइव सेशंस में डिस्कस किया करेंगे। जो मैंने आपको अभी बताया कि हमारे लाइव सेशन जो है वो डेली सेवन पी एम से शुरू होंगे। ओके, सेवन पी एम पे लाइव सेशन शुरू हुआ करेगा, जिसको हम बोल सकते हैं live doubt clearing session. Okay, mainly यहाँ पे जो आपके डाउट्स हैं वो गाइस डिस्कस होने वाले हैं। तो तीन फरवरी से लेके सात फरवरी तक इन सभी टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे। आप इनके वीडियोस को देखेंगे जो कि ऐप में अवेलेबल हैं, प्लस एमसीक्यूज अवेलेबल हैं, प्लस मॉक टेस्ट आपको इसके मिलेंगे। ओके, तो मॉक टेस्ट बिल्कुल वैसे ही डिज़ाइन किए गए हैं जैसे कि आपके एग्जाम का पैटर्न है। जैसे आपको मालूम होगा कि आपके राइट क्वेश्चन के दो नंबर मिलते हैं, ओके, और रॉन्ग क्वेश्चन के आपके पॉइंट फाइव की नेगेटिव मार्किंग होती है। जो मॉक टेस्ट हैं वो ऐसे ही डिज़ाइन किए गए हैं कि आप उसमें अगर कोई नेगेटिव, कोई गलत क्वेश्चन करते हो तो आपके पॉइंट फाइव जो है वो उसमें से डिडक्ट हो जाते हैं, है ना। तो बीस नंबर का मॉक टेस्ट होगा, जैसे टीचिंग एप्टीट्यूड है तो उसका मॉक टेस्ट में बीस क्वेश्चन होंगे, ऑलराइट। और उस बीस क्वेश्चन में आप उसको अटेम्प्ट करेंगे, जैसे आप उसको सबमिट करेंगे तो तभी के तभी वो आपको इसका रिजल्ट दिखा देगा, है ना, कि बीस में से आपके कितने मार्क्स आए, कितने क्वेश्चन सही थे, कितने क्वेश्चन गलत हैं, वो सब कुछ ऐप में मॉक टेस्ट आपके लिए डिजाइन किए गए हैं गाइस। तो तीन फरवरी से लेकर सात फरवरी तक हम पेपर वन को कंप्लीट खत्म करने वाले हैं। ओके, और गाइस सात फरवरी, ओके, सात फरवरी को आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का मॉक टेस्ट मिलेगा, है ना। जैसे आपको पता है दो हज़ार सत्रह से ये एग्जाम होना शुरू हुआ था, तो दो हज़ार सत्रह से लेके दो हज़ार उन्नीस तक आई थिंक पांच बार ये पेपर आपका हुआ है, फाइव टाइम ये पेपर हुआ है, है ना। तो दो हज़ार सत्रह में जो पेपर हुआ था तो पेपर वन जो था, ओके, फिर उसके बाद अठारह में पेपर वन, उन्नीस का पेपर वन, उस सभी पेपर वन के मॉक टेस्ट बनाए गए हैं आपकी बेटर प्रैक्टिस के लिए। तो जैसे आप उस मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे तो पचास नंबर का मॉक टेस्ट होगा, ओके, विद नेगेटिव मार्किंग, है ना। तो आप पहले हम उसको पढ़ेंगे तीन से लेकर सात फरवरी तक, उसके बाद आप उसका मॉक टेस्ट लगाएंगे ताकि आपकी बहुत अच्छे से गाइस प्रैक्टिस हो सके। उसके बाद एट्थ फरवरी से हम शुरू कर देंगे पेपर टू, और ये हम पढ़ेंगे till fourteen of February, till Valentine day, है ना। तो आपका वैलेंटाइन डे गिफ्ट क्या होने वाला है, कंप्लीशन ऑफ पेपर टू, है ना। तो पेपर टू में जैसे आपको मालूम है आपके पेपर टू का सिलेबस है न्यूट्रिशन, होटल अकाउंट्स, है ना, एंड मैनेजमेंट। तो इनके चार चार वीडियो चार चार पांच पांच वीडियो लेक्चर्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं, है ना। आपकी ड्यूटी क्या बनेगी कि जैसे आठ और नौ फरवरी को, आठ और नौ फरवरी को जो न्यूट्रिशन एंड फूड साइंस के videos, video lectures already app में अवेलेबल हैं, आप उनको देख के आएंगे। ओके, वहाँ एमसीक्यू हैं, उनको आप देख के आएंगे। और शाम को सात पीएम पे हम लाइव आके अगर कोई डाउट है आपको तो उसको गाइस क्लियर करेंगे। ऑलराइट, सेम दस और ग्यारह फैब को वीडियोस अवेलेबल हैं, आप उनको देख के आएंगे, है ना। सात बजे हम होटल अकाउंट्स के आ, कुछ डाउट्स हैं तो उन्हें क्लियर करेंगे, प्लस मॉक टेस्ट जो है वो आपको इन तीनों के मिले, मिलने वाले हैं गाइज। ओके, तो फूड साइंस के मॉक टेस्ट हैं, देन आपके होटल अकाउंट्स के मॉक टेस्ट हैं, मैनेजमेंट के मॉक टेस्ट हैं, जो अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ वैसे ही डिज़ाइन किए गए हैं जैसे कि आपका सिलेबस है और जैसे कि आपके फाइनल एग्जाम में ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी को आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आने वाले हैं। ट्वेल्थ एंड थर्टींथ ऑफ फैब को गाइज हम पढ़ने वाले हैं मैनेजमेंट। ओके, उसके डाउट्स क्लियर किए जाएंगे, प्लस मॉक टेस्ट आपको मैनेजमेंट के मिलने वाले हैं ताकि आपकी बहुत अच्छे से गाइज तैयारी हो सके, है ना। मैनेजमेंट के मॉक टेस्ट आपको मिलने वाले हैं, सभी के मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे ताकि आपकी जो प्रैक्टिस है वो बहुत अच्छे से हो सके। आई ट्राई कि जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट हैं, है ना, जैसे जो न्यूट्रिशन मॉक, जो न्यूट्रिशन फूड साइंस के टीचर हैं जो पढ़ाते हैं, है ना, उनके साथ मैं आपका एक सेशन करवाऊं। ओके, अगर कुछ बहुत ज़्यादा डाउट्स रहेंगे तो same with the hotel accounts and same with the management. Okay, उसके बाद फोर्टीन्थ ऑफ फैब को वैलेंटाइन डे वाले दिन हम करने वाले हैं प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर के मॉक टेस्ट। ओके, दो हज़ार सत्रह के बाद से विद आंसर की। तो पेपर टू के भी आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे जैसे कि पेपर वन के मिलने वाले हैं अलॉन्ग विद आंसर की। आप उनको प्रैक्टिस करेंगे गाइस, बहुत अच्छे से आपकी तैयारी होने वाली है। देन फिफ्टींथ ऑफ फैब से ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फैब तक हम करने वाले हैं paper three. As you know paper three आपका हंड्रेड मार्क्स का होता है, हंड्रेड क्वेश्चन इसमें होते हैं। ओके, टोटली टू हंड्रेड मार्क्स का होता है, है ना। इसमें चार सेगमेंट है, housekeeping, front office, food and beverage and food production. सब में से पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आते हैं। ओके, आई थिंक ये सब आपको पता होगा, है ना। तो क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसमें आते हैं इसलिए हमने सबसे ज़्यादा टाइम इसको दिया है, पंद्रह से लेके पच्चीस तक हम इसको कवर करने वाले हैं। तो पंद्रह और सोलह को हम कवर करेंगे हाउस कीपिंग, सत्रह और अठारह को हम कवर करने वाले हैं फ्रंट ऑफिस, उन्नीस और उन्नीस से लेके इक्कीस तीन दिन में हम कवर करेंगे फूड एंड बेवरेज, और बाईस से लेके चौबीस तक हम कवर करने वाले हैं फूड प्रोडक्शन। अगेन इन सभी के वीडियोस अवेलेबल हैं एक्सेप्ट फूड प्रोडक्शन, इसके वीडियोस नहीं होंगे, बाकी तीनों के वीडियोस अवेलेबल हैं मेरी ऐप में, उनको आप देखेंगे।
MCQs को अटेम्प्ट करेंगे और मॉक टेस्ट आपको यहाँ भी गाइज मिलने वाले हैं। ओके, जो कि मेरे CRASH COURSE का क्रक्स है, है ना। मॉक टेस्ट आपको यहाँ भी मिलने वाले हैं ताकि आपको ये मालूम पड़ता रहे कि आपकी कितनी तैयारी हो रही है और आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं, आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। ओके, ये इनके भी मॉक टेस्ट आपको इसमें मिलने वाले हैं। तो 25 तारीख तो 25 तारीख तक हम पेपर 1, 2, 3 तीनों को अलॉन्ग विद मॉक टेस्ट पढ़ के खत्म कर चुके होंगे गाइज। और 25 तारीख को ही आपको मिलेगा previous years question paper again 2017 onwards, है ना। जो पेपर 3 है उसके मॉक टेस्ट आपको मिलेगा, है ना। अगेन उसमें 100 क्वेश्चन होंगे, 2 नंबर का ये क्वेश्चन होगा और 0.5 की नेगेटिव मार्किंग होगी। आप उसको अटेम्प्ट करेंगे, आप उसमें कितना स्कोर कर रहे हैं, आप अपने आप को सेल्फ इवेल्युएट यहाँ पे गाइज कर पाएंगे। That's why I have purchased this app, okay, ताकि आपकी बिल्कुल एक्चुअल प्रैक्टिस हो सके कि आप क्या पढ़ रहे हैं, क्या आपका सिलेबस है, पहले कैसे क्वेश्चंस आए हैं, ओके, और आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं, है ना। 26 तारीख को एक क्विक रिवीजन करेंगे और रेस्ट करेंगे, because in my opinion rest is best before the test. और 27 को गाइज आपका एग्जाम होने वाला है। ऑलराइट, तो ये हमारा टाइम टेबल है गाइज, है ना। इसके अकॉर्डिंग हम इसमें चलने वाले हैं। कल से 3 तारीख से ये शुरू होने वाला है, ओके। तो आप जल्दी से इसको ज्वाइन करिए, ओके, और कल हम मिलेंगे क्लास में। ओके गाइज, अब बात कर लेते हैं कि मेरी ऐप कैसे चलेगी और वहाँ पे ये CRASH COURSES कहाँ पे अवेलेबल हैं। ओके, तो गाइज आप जैसे ही गूगल पे टाइप करोगे web dot class plus dot class plus app dot com, तो ऐसे करके आप एक इंटरफेस आपके सामने खुलेगा। वहाँ पे आप जैसे ही आफ्टर परचेज, ये मैं सब बात कर रहा हूँ आफ्टर परचेज, है ना, आप जब कोर्स को परचेज कर लेंगे उसके बाद ये पोर्टल ऐसे खुलेगा, है ना। तो ये होम पेज है, यहाँ पे आप जाएंगे NHTET, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो तीन गाइज यहाँ पे तीन वेरिएंट्स हैं NHTET के, NHTET basic, NHTET plus and NHTET advance. Okay, इन तीनों में तीनों में डिफरेंस एक्चुअली किसी में पेपर 1 है, किसी में पेपर 2 है, किसी में तीनों पेपर हैं। ओके, तो इन तीनों में क्या डिफरेंस है उस पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है जिसका डिस्क्रिप्शन अभी आपको आई बटन में दिख रहा होगा। ओके, या फिर उसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां जाके आप देख सकते हैं कि इन तीनों CRASH COURSES में क्या डिफरेंस है। ओके, यहाँ पे हम बात करेंगे NHTET advance, क्योंकि जो लाइव क्लासेस होंगी गाइज वो सिर्फ NHTET advance वाले की होने वाली हैं। ओके, जो बाकी दो वेरिएंट्स हैं NHTET basic और NHTET plus, उनकी लाइव क्लासेस नहीं होंगी, आप उनको परचेज करके सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। ओके, बाकी कंटेंट बिल्कुल सेम रहेगा, है ना। तो ये NHTET advance वाला है, है ना। यहाँ पे आप कंटेंट पे जैसे ही क्लिक करते हैं गाइस, तो यहाँ पे पूरा कंटेंट आपके सामने खुल जाता है। ओके, और पहले मोटिवेशनल ओपनिंग है, देन सिलेबस है, then paper one, paper two, paper three. For example paper one हम चेक करते हैं। सो पेपर वन में टीचिंग एप्टीट्यूड है। ओके, अब यहाँ देखें टीचिंग एप्टीट्यूड के चार वीडियोस हैं, है ना। एक वीडियो की ड्यूरेशन 27 मिनट्स है, 28 मिनट्स है, 33 मिनट्स है। मींस टीचिंग एप्टीट्यूड के सारे कॉन्सेप्ट बहुत ही डिटेल में यहाँ पे समझाए गए हैं। ओके, वैसे ही गाइज यहाँ पे पेपर टू के मिलेंगे आपको, ऑलराइट। और वैसे ही उसके बाद देखो पेपर टू में फूड साइंस है, जनरल मैनेजमेंट है, होटल अकाउंट्स हैं, है ना, देन पेपर थ्री। तो ये NHTET एडवांस का CRASH COURSE है, यहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है। ओके, ये कंप्लीट पैकेज है, यहाँ पे तीनों पेपर्स बहुत डिटेल में बताए हुए हैं, प्लस इनके लाइव सेशंस भी होने हैं जो कि डेली सेवन पी एम पे डाउट क्लियरिंग के साथ शुरू हुआ करेंगे। ओके, सेकंड क्वेश्चन था बच्चों का कि क्या इसको हम लैपटॉप पे या खोल सकते हैं। गाइज ये जो है, जो मेरी ऐप है वो सभी डिवाइसेस पे एक्सेसिबल है। ओके, आप इसको एंड्रॉयड पे चला सकते हैं, आईओएस पे चला सकते हैं, लैपटॉप पे, कंप्यूटर पे, डेस्कटॉप पे, मैकबुक पे, आईपैड पे, टैब पे, सभी पे। ओके, लेकिन सिर्फ NHTET एडवांस वाला है ना। जो बाकी दो हैं NHTET प्लस, NHTET बेसिक, वो सिर्फ आप फ़ोन पे ही चला पाएंगे, उसको आप लैपटॉप पे या वेब पे, है ना, डेस्कटॉप पे उसको नहीं चला पाएंगे। नेक्स्ट आपका डाउट ये हो सकता है कि अभी तो 20 दिन बचे हैं, 23 डेज बचे हैं, CRASH COURSE क्यों ले लें। गाइस इस कोर्स की वैलिडिटी 4 मंथ्स है। ओके, और अब जैसे कि आपको मालूम है वैक्सीनेशन शुरू हो चुकी है, तो होपफुली इस साल जो आपका NHTET है वो 3 बार भी हो सकता है, क्योंकि 2020 में एक बार भी नहीं हुआ है। ओके, तो 3 बार अगर होगा, पहले तो मैं ये दुआ करता हूँ कि आपका इसी अटेम्प्ट में क्लियर हो जाए। अगर नहीं हो पाता है तो आपके पास 3 मंथ्स और बचेंगे। उन 3 मंथ्स में जितना भी कंटेंट है वो आप उसको एक्सेस कर सकते हैं, 1000 टाइम एक्सेस कर सकते हैं, कोई लिमिट वहां पे नहीं है। ओके ओके बहुत से बच्चों की ये भी क्वेरी आई थी कि उन्हें सिर्फ यही मंथ पढ़ना है, है ना, उन्हें सिर्फ यही मंथ पढ़ना है जब तक एग्जाम नहीं हो जाता है, और तब तक उन्हें पूरा कंटेंट चाहिए। गाइज उनके लिए अलग से CRASH COURSE डिजाइन किया है, उसका नाम रखा है crash course of NHTET super. Okay, इसमें क्या है, जो आपका एडवांस वाला है जिसका प्राइस 6000 है, वो सारे फीचर्स इसके अंदर हैं, वो सारा कंटेंट इसके अंदर है। ओके, जितना आपको 6000 वाले में मिलने वाला था वो सब कुछ आपको इसके अंदर मिलेगा, बट इसकी जो वैलिडिटी है वो सिर्फ सेकंड ऑफ मार्च तक है। ओके, ऑलमोस्ट 1 मंथ है ना। तो आज सेकंड ऑफ फरवरी है, टिल सेकंड ऑफ मार्च आप इसको, इसके कंटेंट को असेस कर पाएंगे, जितने मॉक टेस्ट है सभी कंटेंट को आप असेस कर पाएंगे, बट इसमें लाइव सेशंस नहीं होंगे। ओके, और ये सिर्फ आपके मोबाइल फ़ोन पे ही खुलेगा, ये लैपटॉप और डेस्कटॉप पे भी नहीं खुलेगा। ऑलराइट, अच्छा, इसको खरीदना कैसे है, इसको परचेज कैसे करना है गाइज। ओके, यहाँ पे मैं इसका प्राइस आपको बता देता हूँ। वैसे इसका प्राइस एट थाउजेंड है, बट आफ्टर डिस्काउंट ये आपको पड़ने वाला है सिक्स थाउजेंड का। ओके, और गाइज इसको कैसे परचेज करना है, कैसे वो करना है, उसका मैं एक अलग से वीडियो बनाया है, है ना। उसका लिंक अगेन आपको आई बटन में दिख रहा होगा, या मैं उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि आप इस कोर्स को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस एक क्वेश्चन बच्चों को और ये रहता है कि डेमो, है ना, तो डेमो के लिए मैंने आपको पहले कहा है कि आप जैसे स्टडी मटेरियल पे जाते हैं, ओके, तो यहाँ पे गाइज या यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स है और ये वीडियोस है, है ना। डॉक्यूमेंट्स में जाएंगे, then demo for NHTET में जाएंगे, तो ये सारे लेक्चर्स पीडीएफ के डेमोज हैं कि कैसे पीडीएफ आपको मिलने वाली हैं। ये वीडियो लेक्चर्स हैं, यहाँ पे आप जाएंगे demo for, demo video for NHTET, है ना। तो पेपर वन, पेपर टू, पेपर थ्री कैसे वीडियोस आपको CRASH COURSE में मिलने वाले हैं, उनके एक एक लेक्चर यहाँ पे अपलोड किया गया है ताकि आप उसको देख लें, अच्छे से समझ लें, और अगर आप सेटिस्फाई उसके बाद ही आप इसको परचेज करें, क्योंकि उसके बाद रिफंड किसी भी हालत में नहीं किया जाएगा। हाँ, मॉक टेस्ट का डेमो, क्योंकि बहुत से बच्चों को ये भी डाउट रहता है कि मॉक टेस्ट कैसे मिलने वाले हैं, तो मॉक टेस्ट का डेमो भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहां जाके आप देख सकते हैं कि मॉक टेस्ट कैसे डिजाइन किया गया है। ओके, और भी बहुत कुछ है जो आपको इस CRASH COURSE में मिलता है जो मैंने आपको अब तक नहीं बताया है। पेपर वन का मटेरियल, ये पेपर टू का मटेरियल, ये पेपर थ्री का मटेरियल, उसके बाद आपको मॉक टेस्ट मिलते हैं तीनों पेपर्स के along with previous years papers mock test, है ना। देन आपको मिलता है मंथ वाइज जीके 2018 ऑनवर्ड्स। उसके बाद आपको मिलता है hospitality industry news month wise, है ना, हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में क्या अपडेशन हुई है कोरोना पीरियड में, है ना, पूरे 2020 की अपडेशन यहाँ पे है। देन आपको मिलता है previous years NHTET question paper along with answer key यहाँ पे मिलता है। उसके बाद गाइज आपको असिस्टेंट लेक्चरर एंड लेक्चरर की पोस्ट के लिए जो वेरियस आईएचएम एग्जाम करवाता है वो एग्जाम भी आपको यहाँ पे मिलते हैं। उसके बाद आपकी मोटिवेशनल एंडिंग एक वीडियो बनाया बनाया हुआ है कि नेगेटिव मार्किंग वाले एग्जाम को कैसे हैंडल करते हैं, कैसे उसमें स्ट्रेटेजी, कौन सी स्ट्रेटेजी को हम यूज करते हैं। तो बहुत कुछ यहाँ पे गाइज आपको मिलने वाला है, एक कंप्लीट पैकेज है। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। So bye bye and I will see you tomorrow in the class. Bye bye, take care.
Okay guys, so that was all about the courses and all about the timetable, how it will go like, and how you can join the course, how you will get all the notes, how you will access all the material like PDF, videos, PPTs, etc. तो आप प्राइस पे ना जाएं, ये जो मनी है this is your investment. Okay guys, मैं इस फील्ड में पिछले 10 साल से हूँ। I am the part of this industry since 10 years. I have 7 years of teaching experience. I have 3 years of hotel experience. You can check out my profile at the end of this video, so you can trust me. I am assistant lecturer at IHM Shimla. तो मैं इस सिस्टम का 10 साल से पार्ट हूँ, सो यू कैन ट्रस्ट मी। जिस जिस इंडस्ट्री का पार्ट बनने जा रहे हो उस इंडस्ट्री का मैं पार्ट हूँ, उसी सिस्टम का मैं पार्ट हूँ, तो आप मेरे पे ट्रस्ट कर सकते हैं guys. Okay, last but not the least, that why online course.
There are so many benefits of online courses guys. Online और ऑफलाइन को अगर हम कंपेयर करें तो ऑनलाइन का सबसे बड़ा फायदा तो ये है कि आप उसको किसी भी टाइम एक्सेस कर सकते हैं, आप उसको एक ही वीडियो को बार बार देख सकते हैं, ठीक है। ये ऑनलाइन का सबसे बड़ा बेनिफिट रहता है, फ्लेक्सिबिलिटी रहती है आपके पास, ठीक है। आप अपने हिसाब से जब भी आपका पढ़ने का स्केड्यूल है आप उस टाइम पे पढ़ाई कर सकते हैं। ऑफलाइन में क्या रहता है कि आपको एक फिक्स टाइम फॉलो करना रहता है जो कि कई बार आपके हिसाब से कन्वीनियंट नहीं होता है। तो इसलिए मैंने ऑनलाइन का शुरू किया है ताकि जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने हिसाब से, अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से, चाहे सुबह चाहे शाम, जब भी उनको टाइम लगेगा वो उसको पढ़ सकते हैं, उसको एक्सेस कर सकते हैं गाइस। एंड यही ऑनलाइन का सबसे बड़ा बेनिफिट है। Okay guys, then thank you for watching, and if you find this video informative then please do like it, share it with your friends, with the needy students, and at your social media like Facebook and Instagram. Okay guys, okay then bye bye, take care, and I hope that you all will join this course. Till then, bye bye, take care.